वेल्कम तो दिव्या पान्वालास किचन आज हम बनाएंगे शाम की हलकी फुलकी भूख के लिए आलू का चटपटा नाश्ता उसके लिए सबसे पहले 300 ग्राम उबले हुए आलू लेंगे और उसे अच्छे से मैश करेंगे अग उसमें एक चोथाई चमच चाट मसाला एक चोथाई चमच काला नमक एक चोथाई चमच नमक एक चोथाई चमच गरम मसाला एक चमच चिली फ्लेक्स एक चोथाई चमच जीरा दो बड़े चमच चावल का आटा दो बड़े चमच बेसन और थोड़ा सा कटा हुआ धन्या डाल कर अच्छे से मिक्स करेंगे अब उस में से थोड़ा सा आटा लेंगे और छोटा बॉल बनाएंगे और उसे हलका दबाग कर मन पसंद शेप देंगे मैंने इसे ओवल शेप दिया है नाइव की उल्टी साइड से उस पे मन चाही डिजाइन देंगे अब गरम तेल में मेडियम फ्लेम पे उसे शेलो फ्राइ करेंगे एक तरफ से गोल्डन ब्राउन होने पर उसे पलट लेंगे दूसरे साइड भी ये गोल्डन ब्राउन हो गए है अब हम इसे निकाल लेंगे लीजी आपका आलो का चटपटा नाश्ता तयार है मेरी ये रेसिप आप ज़रू से ट्राइ करें और आपके कमेंट कमेंट बॉक्स में ज़रू से बताएं और हाँ सब्सक्राइब करना ना भूले